नमस्कार दोस्तों, welcome to self care. दोस्तों, आज मैं आप सभी को एक ऐसे दिव्य पत्तों के बारे में बताना चाहती हूँ जिसके औषधीय गुणों के बारे में जानकर आप हैरान हो जाने वाले हो। जी हाँ, ये जो आप पेड़ देख रहे हैं इसे देखते ही आप पहचान गए होंगे। बहुत साधारण सा दिखने वाला ये पेड़ आपके घर में या फिर आसपास जरूर होगा। ये पेड़ है अमरूद का, जिसे जामफल भी कहते हैं। अमरूद के फल के गुणों से तो आप भली भांति परिचित होंगे, लेकिन दोस्तों अमरूद के जो पत्ते होते हैं उनमें अमरूद से भी कहीं ज़्यादा औषधीय गुण पाए जाते हैं। इन पत्तियों में एंटीबैक्टीरियल, कैंसर रोधी, कफनाशक, मधुमेह निवारक, रक्तवाहिनी रक्षक एवं इम्यून बूस्टर आदि प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं, जिससे कि बहुत सारे रोगों को हम मात्र अमरूद की पत्तियों से ही दूर कर सकते हैं। तो आइए इन दिव्य पत्तों के बारे में डिटेल में जानते हैं। अमरूद के पत्तों में पॉलीफिनोल्स, कैरेटिनोइड्स, फ्लेवोनोइड्स और टैनिन्स जैसे जीवाणुरोधी तत्व होते हैं। अमरूद के पत्तों की चाय या काढ़ा यदि आप पीते हैं तो डेंगू, मलेरिया, चिकनगुनिया जैसे बुखार जो हैं वो बहुत ही जल्दी ठीक हो जाती हैं। जिनको डेंगू बुखार हो जाता है उनके शरीर में प्लेटलेट्स कम हो जाती हैं, जो जीवन और मृत्यु के बीच की स्थिति में आ जाती हैं। ऐसे में यदि आप अमरूद की पत्तियों का काढ़ा अगर पीते हैं तो आपके शरीर में बहुत ही तेज़ी से प्लेटलेट्स काउंट बढ़ने लगती हैं। यदि आप मोटापे से परेशान हैं तो आपको अमरूद के पत्तों का काढ़ा रोजाना जरूर पीना चाहिए। अमरूद के पत्तों में ऐसे गुण होते हैं जो शुगर और कार्ब्स के एब्जॉर्प्शन को रोकते हैं। शुगर और कार्बोहाइड्रेट ही मोटापे का कारण होते हैं। इसके अलावा इसमें फाइबर पाया जाता है जो कि हमारे शरीर की चर्बी को पिघलाने का काम करता है। साथ ही हमारी आंतों की सेहत को सुधारते हैं अमरूद की पत्तियों का सेवन। अमरूद के पत्तों में डाइटरी फाइबर पर्याप्त मात्रा में होता है, जिससे कि आपका पेट खुलकर साफ होगा और आपको कॉन्स्टिपेशन, गैस, एसिडिटी से छुटकारा मिलेगा। यदि आपके पेट में दर्द रहता है, सूजन है, अल्सर है या फिर आपको बैक्टीरियल इन्फेक्शन है तो अमरूद के पत्तों का काढ़ा बनाकर पीजिए। अमरूद के पत्तों में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं जो पाचन तंत्र में मौजूद बैक्टीरिया, जहरीले एंजाइम्स को मारने का काम करते हैं। आपके पेट के पीएच बैलेंस को मेंटेन करती हैं, पाचक रस के उत्पादन को बढ़ाती हैं, जिससे कि पूरे पाचन तंत्र को सुरक्षा मिलेगी। जिन लोगों को शुगर है उनको अमरूद के पत्ते जरूर खाने चाहिए। अमरूद के पत्ते चबा चबा कर खाने से या फिर इसका काढ़ा बनाकर पीने से खून में से शुगर का लेवल कम होता है। जी हाँ, अमरूद के पत्ते सुक्रोज और माल्टोज नाम की शुगर के पाचन को घटाते हैं, साथ ही कार्बोहाइड्रेट को ग्लूकोज में बदलने से रोकते हैं। अमरूद के पत्ते रोजाना खाने से इंसुलिन प्रोडक्शन बढ़ता है और आपकी शुगर मेंटेन रहती है। यदि आपका एलडीएल कोलेस्ट्रॉल, ट्राइग्लिसराइड्स या फिर टोटल कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है तो उसके लिए रोजाना अमरूद के पत्तों का काढ़ा बनाकर पीजिए। आजकल की लाइफस्टाइल में 85% लोगों का कोलेस्ट्रॉल जो है वो बढ़ा हुआ होता है। इसके कोई भी लक्षण हमें दिखाई नहीं देते, जिससे कि ज़्यादातर लोगों को पता ही नहीं होता कि उनका कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है। अमरूद के पत्तों में हाइपोलिपिडेमिक गुण होते हैं जो कि आपके शरीर में से एलडीएल कोलेस्ट्रॉल को घटाते हैं। इसके बाद आता है, यदि आपको श्वास संबंधी कोई समस्या रहती है, सांस लेने में दिक्कत, अस्थमा की शिकायत रहती है, कफ बहुत ज़्यादा बनता है, गले में इन्फेक्शन हो गया है, तो रोज़ाना अमरूद के पत्ते खाना शुरू कर दीजिए। इसकी एंटीऑक्सीडेंट्स और एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज पूरे रेस्पिरेटरी सिस्टम को हेल्दी रखती हैं।
अगर आपकी इम्यूनिटी कमज़ोर है तो रोज़ाना अमरूद के पत्ते खाइए। अमरूद के पत्तों में एंटी एलर्जिक गुण होते हैं। इन पत्तियों में विटामिन सी भी प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। इसके अलावा amrud ke patte शरीर में हिस्टामाइन पदार्थ का उत्पादन करते हैं। हिस्टामाइन शरीर में इम्यून रिस्पॉन्स को बढ़ाता है, जिससे आपको एलर्जिक रिएक्शन कम होगा। अगर आपको वायरल इन्फेक्शन बहुत जल्दी जल्दी गिरफ्त में लेता है, बार बार आपको बुखार होता है, एलर्जी से परेशान रहते हैं आप, मौसम बदलते ही सर्दी, जुकाम, छींके आना या फिर चर्म रोग जैसे कि दाद, खाज, खुजली आदि होती रहती है, तो इस तरह की किसी भी एलर्जी से अमरूद के पत्ते आपको छुटकारा दिलाते हैं। चर्म रोगों के लिए इसके पत्तों का लेप बनाकर लगा सकते हैं और सर्दी जुकाम के लिए इसका काढ़ा बनाकर पी सकते हैं। ये काढ़ा आपकी इम्यूनिटी को 10 गुना ज़्यादा बढ़ा देता है। रोजाना एक पत्ता अमरूद का आपको इन्फ्लामेशन से बचा सकता है, यानी कि हमारे शरीर में जो सूजन आ जाती है, एक तो वो सूजन होती है जो चोट लगने पर हो जाती है, वो अस्थायी सूजन होती है जिसको हमारा शरीर स्वतः ही ठीक कर लेता है। लेकिन कुछ ऐसी सूजन भी होती हैं जो हमारे शरीर के अंदर होती हैं, यानी कि नसों में सूजन, पेट या फिर लीवर में सूजन होती है, आपके खान पान से ब्लॉकेजेस से सूजन आ जाती है, जिसका हमें बहुत देर से पता चलता है जब तक कि ये कैंसर या फिर हार्ट अटैक आदि में बदल चुकी होती है। तो अमरूद के पत्तों का नियमित सेवन करने से आपकी सूजन या फिर जख्म बिल्कुल ठीक हो जाती हैं। अमरूद की कोमल ताज़ा पत्तियां आपने चबानी हैं। इस तरह की एकदम यंग लीव जो होती हैं, इन्हें तोड़कर एक बार अच्छे से धो लें और एक या दो पत्ती सुबह खाली पेट चबा लें। इन पत्तियों में लाइकोपीन नाम का एक एंटीऑक्सीडेंट होता है जो कैंसर कोशिकाओं को बनने से रोकता है। यदि आप रोजाना एक पत्ता अमरूद का खाती हैं तो आपके शरीर में कैंसर रोधी शक्ति पैदा हो जाती है, जो सभी तरह के कैंसर बनने से रोकती है। अमरूद की पत्तियां त्रिदोष नाशक होती हैं। आयुर्वेद के अनुसार इन पत्तियों को रोजाना खाने से वात, पित्त और कफ तीनों दोष बैलेंस रहते हैं। इन पत्तियों के नियमित सेवन से आप हार्ट अटैक के खतरे को कम कर सकते हैं। जी हाँ, इन पत्तियों के रोजाना सेवन से आपको ज़िंदगी भर हार्ट अटैक कभी नहीं होगा, आपका ब्लड प्रेशर नहीं बढ़ेगा और स्ट्रोक कभी नहीं होगा आपको। आप अमरूद की पत्तियों को कूटकर इसका लेप बनाकर इस्तेमाल कर सकते हैं। इन पत्तियों को रोजाना कच्चा चबा सकते हैं और इसका काढ़ा या फिर चाय बनाकर इस्तेमाल कर सकते हैं। काढ़ा बनाने के लिए एक भगोने में पानी डाल लीजिए और अमरूद की पत्तियों को पानी के साथ ही डालकर उबाल लीजिए। पाँच मिनट उबलने के बाद इसे छान लीजिए और आपका काढ़ा बनकर तैयार हो जाएगा। ये जो अमरूद के पत्तों का पानी है, इसमें हाई क्वालिटी का प्रोटीन और बायोटिन होती हैं, जो आपके बालों की संपूर्ण सेहत के लिए महत्वपूर्ण है। इस पानी को ठंडा करके इससे अगर आप अपने बाल धोते हैं तो आपके बालों का झड़ना बंद हो जाता है, बाल काले, घने और लंबे हो जाते हैं। ये पानी पीने से आपके जोड़ों के दर्द, गठिया की शिकायत दूर हो जाती है। इस पानी से गरारे करने से मसूड़ों की सूजन, खून आना, दांत दर्द, मुंह की दुर्गंध, ये सब दूर हो जाती हैं।
दोस्तों, इस पानी से चेहरा धोने से त्वचा में कसावट आती है, दाग धब्बे खत्म हो जाते हैं, झुर्रियाँ दूर हो जाती हैं। इसकी पत्तियों का लेप अगर आप माथे पर लगाते हैं तो सिर दर्द में तुरंत राहत मिलती है। तो ये थे अमरूद के पत्तों के ढेरों फ़ायदे। बिल्कुल कॉस्ट फ्री मेडिसिन है आपके लिए। महंगी महंगी केमिकल वाली दवाइयाँ खाने से तो अच्छा है कि नेचर की दी हुई ये हर्बल चीज़ें हम अपनी डाइट में इंक्लूड करें और अपनी हेल्थ को बेहतर बनाएं। ना कोई आपका ज़्यादा समय खर्च होना है और ना ही कोई भी पैसा खर्च होना। अमरूद का पेड़ हर जगह मिल ही जाता है। आपको सिर्फ इतना करना है कि अमरूद की कोमल पत्तियाँ तोड़नी है और कम से कम दो महीने लगातार इन्हें चबाना है, नहीं तो पानी में उबाल कर इनका पानी पीना है। अगर किसी ने ये पत्ते यूज किए हैं और उनको फ़ायदा मिला है तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस हर्ब का महत्व समझें और उपयोग करें। और अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर देना। चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेना। मिलते हैं फिर एक और नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए इन अमरूद के पत्तों को इस्तेमाल करें और इनका फ़ायदा उठाइए। धन्यवाद।